नमस्कार, आदर सिक्षन संस्तान जोदपूर के ओनलाइन सिक्षन में सभी अभिभावग जी का हार दीख स्वागत एम अभिनंदन कक्सारून सेक्सिक व्यवस्ता विज्ञान प्रियोकसाला विज्ञान प्रियोकसाला में मैं आज आपको कठोर और मुलाइम का ज्यान छोटे भयावईनों को किस परकार से करवाना है उसके बारे मैं बताऊंगी छोटे भयावईनों को कठोर और मुलाइम का ज्यान करवाने के लिए हमें सायक सामगरी का प्रियोग करना है कर्मे जितनी भी कठोर और मुलाइम वस्त्वे हो उनका परियोग करके हमें भयाबैनों को बताना है जैसे छोटे भयाबैनों को दिखाना है ये क्या है ये देखो ये सपेद रंकी ये क्या है देखो मुलाइम मुलाइम ये हैं रूई इसको देखा है ना आप सभी ने भगवान के आगे सुबह साम हम जो दीपक जलाते हैं आरती करते हैं तो दीपक के अंदर जो हम बत्ती बनाते हैं वो इस रूई की बनती है ये हैं रूई ये मुलेम होती है ये देखो ऐसे दबाने से ये जो दब जाती है तो है मुलाएम जिसको नरम भी कहते हैं यह देखो यह है इस पंज आप सबने देखा होगा गाडियों में जो सीटे लगी वी होती है वह इस इस पंज की बनी होती है इसको भी ऐसे दबाते हैं तो यह दब जाता है यह मुलाइम यह इस पंज जो होता है वो होता है मुलाइम और यह देखो यह है बॉल बॉल कहलना सबको अच्छा लगता है ना यह बॉल है इसमें पिले रंग के चैक्स बने हुए है यह हरे रंग की है और इसमें पिले रंग के चैक्स बने हुए है और इसको भी ऐसे देखो ऐस और यह देखो, यह है मचली, सब नहीं देखिए ना, मचली जल की राणी होती है, यह पानी में रहती है, यह भी मुलाएम है, यह मचली जो है मुलाएम है, इसका मूह है जो लाल रंग का है, और ये देखो ये है फूल गेंदे के फूल इसका रंग है औरेंज के स्रिया ये जो फूल की पंकुड़िया होती है न ये बहुती मुलैम होती है ये देखो ये देखो ये है पत्थर अब इसको हाथ में लेके ऐसे दबाओ तो ये दबता नहीं है तो इसका मतलब ये है कठोर क्या है कठोर पत्थर जो होता है वो बहुती कठोर होता है इसको दबाने से ये बिल्कुल नहीं दबता है, तो ये हैं कठोर, और ये देखो, ये काज का है, पेपरवेट, और इसको ऐसे दबाओ, तो ये भी दबता नहीं है, तो ये भी है कठोर, क्या है कठोर और ये है एक लपड़ी का गुटका इसके उपर लाल रंग किया हुआ है इसको भी ऐसे दबाओ ये भी दबता नहीं है तो ये भी है कठोर ये क्या है कठोर और ये है ताला सब ने देखा होगा ताले को ये लोहे का है और इसको भी ऐसे दबाते हैं, तो यह दबता नहीं, यह भी बहुत कठोर है, इस परकार से हम घर में रखी, और भी कई जो बस्तोय कठोर और मुलायम हो, उनको छोटे भयाबैनों को परत्यक साथ में देना है, और उनको दिखाना है, जब तक कि भयाबैन स्वेम नहीं बता कि यह कठोर हैं, और यह मुलायम है, तब तक हमको छोटे भयाबैनों को कठोर हो मुलायम की जानकारी कराते रहना है, धन्यवाद.